नमस्कार दोस्तो हमारी यूट्यूब चैनल आयर विज्ञान समधान में आपका स्वागत है दोस्तो आज हम बात करेंगे इमली के बारे में क्योंकि इमली एक ऐसा पौदा है जिसके कई तरह के स्वास्तेलाब है इसके गूदे, पतियां और चाल के बहुत सारे फाइदे पा सकते है आम तोर पर भारतिय व्यंजनों में इमली का स्वाध खटा प्रदान करने के लिए किया जाता है हलाकि हम आपको इमली की पतियों के फाइदे के बारे में बताने जा रहे हैं तो आईए विस्तार से हम इसके फाइदों के बारे में जान लेते हैं सबसे पहले हम बात करेंगे डायबेटीज की इमली की पतियों का सेवन करने से शरीर के रक्त शक्रा के स्थर को नियंतिर्ट करने में मदद मिलती है और इंसुलेन स्वेदन शेलता भी बढ़ जाती है इससे शुगर की बिमारी यानि की मदुमे में राहत मिलती है यह पीलिया को ठीक करने में मदद करती है नमबर दो मलेरिया मलेरिया मादा एनोफैलिस मच्छर के कारण होता है एक शोद के मुताबिक इमली की पत्यों का अर्क प्लास मीडियम फालसी पेरिस के विकास को रोबता है जो मच्छरो दोरा किया जाता है और मलेरिया का कारण बनता है इसलिए यदि आपको मलेरिया है तो आप इमली की पत्यों का अर्क ले सकते हैं यानि की रस ले सकते हैं स्कर्वी रोग एक होता है जो की विटामिन C की कमी के कारण होता है यह नाविक की बिमारी के रूप में भी जाना जाता है आम तोर पर स्कर्वी मसूडों और नाखनों थकान आदी जैसे लक्षनों के साथ होता है इमली के पत्तों में उच S-Carbon Acid समगरी होती है जो एंटी स्कर्वी विटामिन के रूप में कारे करती है अगर आपको स्कर्वी रोग है और आपको किसी भी तरह की प्राबलम है तो आप इमली की पत्तियों का रस लीजिए आपको बहुत फायदा मिलेगा दोस्तों ये घाव को ठीक कर देती है इमली के पत्तों में एंटी सेप्टिक गुण होते है जब इमली के पत्तों का रस निकाला जाता है और घाव पर लगाया जाता है तो वे घाव को तेजी से ठीक करते है इसके पत्तों का रस किसी भी अन्य संकर्मन और परिजी विकास को रोकता है इसके अलावा यह नई कोशिकाओं का निर्मान भी तेजी से करता है अलसर को दूर करती है नीम की पतियां अलसर में बहुत असैनिय दर्द हो सकता है इमली के पत्तों का रस अलसर को ठीक करने और लक्षनों से राहत देने के लिए उप्योग किया जाता है तो दोस्तों घवरानी की बात नहीं है अगर अलसर है घाव है इन सब में आप इमली की पत्तियों का प्रियोग करें और आप अपनी प्रॉब्लम से निजात पाएं इसी के साथ ही दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए अपने दोस्तों रिष्टेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि निया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सकें धन्यवा दोस्तों